Hello everyone, welcome to SuccessWithRai Academy. 16 July 2021 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दैनिक जागरण ने जो सबसे मेन हेडिंग बनाई है वो है गांधी के खिलाफ इस्तेमाल हुए कानूनों को क्यों खत्म नहीं करते। और ये कानून है 124 ए, जो राष्ट्रद्रोह भी बोला जा सकता है। ये बोला जा रहा है कि 75 साल के आज़ादी के बाद भी इस कानून को क्यों नहीं खत्म किया जा रहा है, जिसका इस्तेमाल महात्मा गांधी के लिए अंग्रेजी सरकार द्वारा किया जाता था। अब ये इस, इसलिए किया जाता था क्योंकि जो महात्मा गांधी थे वो अंग्रेजों के किसी कानून के खिलाफ आवाज़ उठाते थे तो इस कानून को उन पर थोप दिया जाता था या फिर कह सकते हैं लागू कर दिया जाता था, और ये कानून उनको राजद्रोह के तहत जेल में डाल दिया जाता था। यानी कि एक तरीके से ये पूरा कानून राजद्रोह का है, यानी कि सरकार द्वारा बनाए गए किसी नियम पर आप आपत्ति जताते हैं तो आपको इस कानून के तहत गिरफ्तार किया जा सकता है। अब धारा 124 ए क्या है, सबसे पहले उसको जान लेते हैं, फिर न्यूज़ को देखते हैं। देखिए, धारा 124 जो ए है वो अगर कोई भी व्यक्ति भारत की सरकार के विरोध में सार्वजनिक रूप से ऐसी किसी गतिविधि को अंजाम देता है जिससे देश के सामने सुरक्षा का संकट पैदा हो सकता है तो उसे उम्र कैद तक की सजा हो सकती है। अब इसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो टिप्पणी की है कि आईपीसी की धारा 124 ए का दुरुपयोग और इस पर कार्यपालिका की जवाबदेही न होने पर चिंता जताते हुए केंद्र सरकार से सवाल किया गया है कि क्या आज़ादी के 75 साल बाद भी इस कानून की जरूरत है, क्योंकि केंद्र सरकार ने यह टिप्पणी भी की है कि अभी तक केंद्र सरकार ने कई छोटे और बड़े कानूनों को जिनकी आवश्यकता नहीं थी उसे रद्द कर दिया है और आगे भी ये प्रक्रिया चल रही है। तो क्या ये कानून उस रद्द होने की प्रक्रिया के अंतर्गत नहीं आता है? क्या इस कानून को भी रद्द किए जाने की जरूरत नहीं है? सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला कि महात्मा गांधी को चुप कराने के लिए इसका प्रयोग किया जाता था, आज़ादी के इतने साल बाद भी इसकी जरूरत क्या है ये समझ में नहीं आता, क्योंकि महात्मा गांधी जो स्वतंत्रता आंदोलन को बढ़ावा देते थे उसको दबाने के लिए इस कानून का सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाता था। ये कानून लोगों व संस्थाओं के लिए बड़ा खतरा है। कोर्ट ने राजद्रोह कानून पर विचार करने का मन बनाते हुए केंद्र को नोटिस जारी कर दी है। हालांकि जवाब में जवाब के लिए कोई तिथि नहीं दी है, यानी कि जवाब के लिए कोई अंतिम तिथि नहीं दी गई है। आगे आर्टिकल में यानी कि न्यूज़ में यह भी बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने यह टिप्पणी की है कि इस आर्टिकल का भी उसी तरीके से दुरुपयोग हो रहा है जिस तरीके से आर्टिकल यानी कि धारा 36 ए, 36 ए में क्या होता है। देखिए, जो धारा अब 36 ए का एग्जाम्पल सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर दिया है तो 36 ए के बारे में जान लेते हैं। देखिए, जब कोई ऑनलाइन टिप्पणी करता है, यानी कि डिजिटल माध्यम से कोई टिप्पणी करता है, एग्जाम्पल के तौर पर आपके पास अगर कोई मैसेज आता है देश के खिलाफ, किसी भी टॉपिक पर कोई मैसेज आता है, अगर आप उसको फॉरवर्ड करते हैं फॉरवर्ड करते हैं और वो देश हित में नहीं हुआ या किसी के लिए अपमानजनक बोला गया है या कोई टिप्पणी की गई है, यानी कि वो कानून के तहत उचित नहीं है, तो उस पर छाछठ ए धारा लगाई जाती है। जैसे कि व्हाट्सएप में कई बार मैसेज फॉरवर्ड किए जाते हैं, या आप कह सकते हैं कि 26 जनवरी को जो व्हाट्सएप और ट्विटर के द्वारा हिंसा भड़काने के लिए कुछ भड़काऊ पोस्ट वायरल किए गए थे, तो वो सब धारा छाछठ ए के तहत आती है। लेकिन हुआ क्या था, इस धारा को लागू कब किया गया था? इस धारा को फरवरी 2009 में, छाछठ ए को फरवरी 2009 में लागू किया गया था। लेकिन इसके दुरुपयोग को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने 2015 में इसे रद्द कर दिया था। लेकिन आज भी रद्द होने के बावजूद धारा छाछठ ए में कई केस दर्ज होते हैं और अभी भी इसका प्रयोग जारी है। इसी का उदाहरण सुप्रीम कोर्ट ने दिया है कि ऐसा ना हो कि 124 ए जो धारा है राजद्रोह की, उसको अगर समाप्त भी कर दिया जाए तो उसके बावजूद उस पर केस दर्ज होते रहें। नेक्स्ट न्यूज़ है, आत्मनिर्भर भारत से आकर्षित हो रहे निवेशक। देखिए, कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी में गए थे, उन्होंने कई वहां पर सुविधाओं का लोकार्पण किया और काशी में करीब पंद्रह हजार करोड़ की योजनाओं का और रुद्राक्ष कन्वेंशन कन्वेंशन सेंटर जो जापान की मदद से बना है उसका शिलान्यास किया है, उद्घाटन किया है। तो वहां पर उन्होंने एक बात पर जोर दिया है कि किस तरीके से आत्मनिर्भर भारत की जरूरत है और देश प्रदेश के साथ बनारस के समावेशी विकास का भी संकल्प फलीभूत होता है आत्मनिर्भर भारत से। आत्मनिर्भर भारत योजना से दुनिया के निवेशक आकर्षित हुए हैं। विशेषकर उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार की सुविधाएं उन्हें मिल रही हैं उससे यह उनका पसंदीदा राज्य बन गया है। भाई भतीजावाद से नहीं, विकासवाद से सरकार चलती है, यह कहकर उन्होंने विरोधी दलों पर निशाना भी साधा और उत्तर प्रदेश सरकार की प्रशंसा भी करी है। बीएचयू के टेक्नो ग्राउंड में गुरुवार को डिफेंस कॉरिडोर समेत उत्तर प्रदेश के अन्य एक्सप्रेस वे की गिनती कराते हुए मोदी ने कहा कि एक्सप्रेस वे केवल सड़क निर्माण नहीं है, इसका उद्देश्य अगर देखा जाए तो कई आत्मनिर्भर क्लस्टर को जोड़ता है। भारत में जब परियोजनाएं लागू होती हैं तो उसमें सड़क की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है, सामान को लाने ले जाने में कई लोगों को रोजगार मिलता है। इन सब बातों को वहां पर बोला गया है। कृषि मंडी को आधुनिक और सुविधाजनक बनाने की शुरुआत हो गई है और देश में इसी का ही नतीजा है कि गेहूं और धान की रिकॉर्ड खरीदारी की गई है।
नेक्स्ट न्यूज़ है कि भारत में हर तीसरे वयस्क को लग चुका है टीका। देखिए, कोरोना की जो दूसरी लहर में सबसे ज़्यादा भारत प्रभावित हुआ, यहाँ की सुविधाओं की पोल खुली है, तो उस पर अब जब तीसरी लहर की आशंका जताई जा रही है तो उससे पहले ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या को टीकाकरण करने की चुनौती जो भारत सरकार के पास है उस पर वो धीरे धीरे बढ़ रही है, क्योंकि इतने टीके उपलब्ध नहीं है जितनी भारत की आबादी है। अगर आबादी के हिसाब से देखा जाए तो चाइना सबसे टॉप पर है, जिसने 105 करोड़ लोगों का वैक्सीनेशन पूरा कर लिया है, और उसके बाद दूसरा देश अमेरिका है जिसने 33.5 करोड़ डोज दे दी है। उसके बाद भारत आता है जिसने 31.35 करोड़ लोगों का वैक्सीनेशन कर दिया है। हालांकि सात करोड़ अठहत्तर लाख लोग दोनों डोज ले चुके हैं और इसमें 18 प्लस से ज़्यादा लोगों की बात बताई जा रही है। इसमें यह भी जब स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारी से टीकाकरण अभियान के बारे में पूछा गया कि भारत में इतनी सुस्त क्यों है, रफ्तार इतनी सुस्त क्यों है, तो उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है, यहाँ की रफ्तार अच्छी है और सबसे ज़्यादा टीके लगाए गए हैं। फिर इस पर टिप्पणी करते हुए जब पत्रकार ने पूछा कि सबसे ज़्यादा टीके तो चाइना में लगाए गए हैं, तो उन्होंने इसका जवाब दिया कि चाइना के किसी भी आंकड़े पर विश्वास नहीं किया जा सकता है, इसलिए आप अमेरिका की बात करिए। तो दूसरे नंबर पर अमेरिका है जिसने 33.5 करोड़ लोगों को डोज दे दिए हैं। उसके बाद ब्रिटेन है जिसने 8.11 करोड़, फ्रांस ने छः दशमलव तेईस करोड़, ब्राज़ील में ग्यारह दशमलव बहत्तर करोड़ और जर्मनी में आठ दशमलव इकतालीस करोड़ लोगों को डोज दी जा चुकी है। दुनिया में सबसे अधिक और सबसे तेज टीकाकरण के बावजूद भारत की चुनौतियां बरकरार हैं। तीसरी लहर की आशंका के बीच जल्द से जल्द बड़ी संख्या में टीकाकरण जरूरी है। गुरुवार सुबह तक उनतालीस दशमलव तेरह डोज लगने के बावजूद, लाख डोज लगने के बावजूद 18 साल से अधिक उम्र के हर व्यक्ति को टीका लगाने के लिए एक सौ उनचास करोड़ अतिरिक्त डोज की जरूरत पड़ेगी। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है कि अफगानिस्तान पर टॉप गियर में भारतीय कूटनीति। देखिए, अफगानिस्तान में जिस तरीके के हालात बने हुए हैं, भारत की 3 अरब की परियोजनाएं वहां पर फंसी हुई हैं, तो इन सबको लेकर भारत अब चिंतित है और वहां पर विकास को लेकर भी, यानी कि जो उनकी परियोजनाएं फंसी हैं उसको लेकर अब कूटनीतिक तौर पर आगे बढ़ रहा है। अफगानिस्तान के बिगड़ते हालात को देखते हुए भारत की कूटनीतिक गतिविधियों विधियां भी काफ़ी तेज हो गई हैं। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने न सिर्फ अफगानिस्तान के शीर्ष नेताओं से लगातार संपर्क किया है, बल्कि वहां के हालात को लेकर जिन दूसरे देशों की गहरी रुचि है, उसके साथ भी लगातार विमर्श कर रहे हैं। आपको कई बार वीडियोस में बताया जा चुका है, ये टॉप न्यूज़ बनी हुई है कि सितंबर 2021 तक अमेरिकी सेना की पूरी तरीके से अफगानिस्तान से वापसी हो जाएगी। उसके बाद इस न्यूज़ के बाद जैसे धीरे धीरे वापसी हो रही है अमेरिका सेना की, अफगानिस्तान पर तालिबान, पाकिस्तान समर्थित तालिबान का भी पूरी तरीके से कब्जा होता जा रहा है। पिचासी तालिबान ने ये आप कह सकते हैं कि दावा किया है कि 45 प्रतिशत क्षेत्रों पर अफगानिस्तान के हमने कब्जा कर लिया है। और इसमें हुआ क्या है कि भारत ने अपने राजनयिकों को वहाँ से सुरक्षित निकाल लिया है वायुसेना की मदद से, लेकिन वहाँ पर जो मजदूर अभी भी फंसे हुए हैं उसको भी निकालने की अब कवायद तेज की जा रही है, क्योंकि वहाँ पर धीरे धीरे तालिबान और अफगानिस्तान का संकट बढ़ता जा रहा है और कुछ दिनों में वहाँ पर स्थिति ऐसी उत्पन्न हो सकती है कि लोगों की जान जोखिम में पड़ सकती है। हालांकि वहाँ की जो परियोजनाएं हैं भारत सरकार की, चाहे वो सड़क परियोजनाएं हों, बिजली परियोजनाएं हों और कई इमारतें बनाने की परियोजनाएं हों, वो पूरी के तरह पूरी तरह से अधर में लटक गई हैं। उसके बाद जयशंकर जो विदेश यात्रा पर गए हैं, तीन दिनों में तीन दिनों में दुशांबे अफगानिस्तान में कई देशों के साथ विमर्श के बाद जयशंकर गुरुवार को ताशकंद, उज्बेकिस्तान की राजधानी है, वहां गए हैं। शुक्रवार को एक अहम बैठक में वो हिस्सा लेंगे। इस बैठक में अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी, अफगानिस्तान सॉरी पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान, अफगान मामलों में अमेरिका के विशेष प्रतिनिधि जालमई खलीलजादा समेत कई मध्य एशियाई देशों के शीर्ष नेता होंगे। माना जा रहा है कि अफगानिस्तान के मुद्दे पर भारत की अमेरिका, रूस और चीन के साथ अलग अलग स्तर पर संपर्क है। गुरुवार का दिन विदेश मंत्री एस जयशंकर के लिए काफ़ी गतिविधियों वाला रहा है। पहले उनकी दुशांबे में ताजिकिस्तान के विदेश मंत्री सिराजुद्दीन मुरुद्दीन के साथ द्विपक्षीय वार्ता हुई और जब से वे ताशकंद पहुंचे हैं वहां कजाकिस्तान के विदेश मंत्री मुख्तार तिल्लू बर्दी के साथ द्विपक्षीय बैठक हुई है। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, प्रधानमंत्री मोदी आज देश को देंगे सबसे बड़े एक्वेरियम की सौगात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को गुजरात के साथ साथ पूरे देश को कई सौगात देंगे। शाम चार बजे वर्चुअल माध्यम से वह देश के पहले अत्याधुनिक सुविधाओं वाले गांधीनगर कैपिटल स्टेशन व उसके ऊपर बने फाइव स्टार होटल अहमदाबाद स्थित साइंस सिटी में निर्मित अनूठी एक्वाटिका गैलरी, रोबोटिक गैलरी व नेचर पार्क तथा वडनगर रेलवे स्टेशन समेत कुल 1100 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लोकार्पण करेंगे। अब इसमें नेचर पार्क है, 14 करोड़ रुपए की लागत से किया गया है इस पार्क का निर्माण। कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, उसे देख लेते हैं।
20 एकड़ में फैले पार्क में दुर्लभ पशुओं की जीवंत प्रतिमाएं रोमांचित कर देंगी, यानी कि स्ट्रक्चर बनाया जाएगा उनका। 10 जोन एशिया, अमेरिका व अफ्रीका आदि के जंगली जीव जंतुओं की जीवंत प्रतिक्रिया इसमें होंगी उपलब्ध। Mammoth, terror bird, sabre tooth lion, sloth bear, करोड़ों की संख्या में खटमल से झुंड व मधुमक्खियों के छत्ते की प्रकृतियां कर देंगी अचंभित। Fog garden, chess garden, selfie points, sculpture park अनूठे अनुभव रहेंगे। बच्चों के मनोरंजन के लिए भूल भुलैया भी तैयार किया गया है। अब एक्वाटिका गैलरी के बारे में जान लेते हैं कि दो करोड़ रुपए की लागत से हुआ है इसका निर्माण। अड़सठ बड़े टैंकों वाले देश के सबसे बड़े एक्वेरियम में समुद्री जीवन से हो सकेंगे आप रूबरू। एक सौ अट्ठासी प्रजातियों की मछलियां व समुद्री जीव देखने को मिलेगा इसमें और 11,600 कुल समुद्री जीवों की अटखेलियां भी रोमांचित करेंगी। 28 मीटर लंबी पानी के भीतर स्थित सुरंग के जरिए लोगों को समुद्री जीवों के को करीब से देखने का मौका मिलेगा। 5D theatre के जरिए समुद्र के गर्भ में होने वाली गतिविधियों से परिचय कराया जाएगा। रोबोटिक गैलरी के बारे में जान लेते हैं कि 127 करोड़ रुपए की लागत से इस गैलरी का निर्माण किया गया है। 11,000 वर्ग मीटर में फैली है ये रोबोटिक गैलरी। उन्यासी प्रकार के रोबोट रोबोट और उसके काम को देखने का अवसर मिलेगा। 200 रोबोट पर्यटकों का विधिक तरीके से मनोरंजन व गाइडेंस भी करेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ है, नेक्स्ट पेज है हमारा बिजनेस पेज। बिजनेस पेज में जो पहली न्यूज़ है वो है केंद्र ने राज्य को दी पचहत्तर हजार करोड़ की जीएसटी क्षतिपूर्ति। तो सबसे पहले जीएसटी के बारे में जान लेते हैं। GST goods and service tax जो 1 जुलाई 2017 से लागू हुआ था, इसमें कई टैक्सेस को मिलाकर एक टैक्स कर दिया गया था, जैसे कि सेवा कर, वैट और कई प्रकार के जो राज्यों के टैक्स होते थे उनको भी, केंद्र सरकार के जो टैक्स होते थे उन सबको मिलाकर एक टैक्स बना दिया गया जीएसटी, यानी कि एक देश एक कर, इसको लागू कर दिया गया था। ये चार चार प्रकार के होते हैं। पहला है सीजीएसटी जिसमें केंद्र सरकार का टैक्स, केंद्र सरकार आधारित टैक्स होता है। एसजीएसटी जिसमें राज्य सरकार आधारित जीएसटी टैक्स होता है। फिर होता है यूजीएसटी जिसमें कि केंद्र शासित प्रदेशों का टैक्स होता है, और आईजीएसटी, आईजीएसटी मतलब केंद्र और राज्य दोनों का इसमें टैक्स होता है।
तो जीएसटी क्षतिपूर्ति के मद में केंद्र सरकार ने राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों को गुरुवार को पचहत्तर हजार करोड़ रुपए जारी किए हैं। यह रकम चालू वित्त वर्ष में जीएसटी क्षतिपूर्ति के रूप में जारी होने वाली कुल रकम की लगभग आधी है। वित्त मंत्रालय के मुताबिक 28 मई को जीएसटी काउंसिल की तिरालीसवीं बैठक में क्षतिपूर्ति के लिए इस बात को लेकर सहमति बनी थी कि केंद्र सरकार फिर से राज्यों की तरफ से एक दशमलव पाँच नौ लाख करोड़ रुपए का कर्ज लेगी। यह व्यवस्था बीते वर्ष में केंद्र व राज्यों की सहमति में से अपनाई गई थी। पेंशन सॉरी जो वित्त मंत्रालय के मुताबिक चालू वित्त वर्ष में जीएसटी क्षतिपूर्ति के मद में दिए जाने वाले एक दशमलव पाँच नौ लाख करोड़ रुपए सेस कलेक्शन के आधार पर क्षतिपूर्ति के रूप में दिए जाने वाले एक लाख करोड़ रुपए के अतिरिक्त होगा। इस प्रकार राज्यों को चालू वित्त वर्ष में दो दशमलव पाँच नौ लाख करोड़ रुपए दिए जाएंगे। नेक्स्ट न्यूज़ है कि इकोनॉमी में अभी भी अभी बनी रहेगी मांग की समस्या। तो देखिए, जो कोरोना काल है, कोरोना काल में कहीं ना कहीं मांग प्रभावित हुई है और इसमें अब लेकिन जो उसके बाद तेज़ी से इसमें सुधार आ रहा है और इसमें इकोनॉमी काफ़ी रफ्तार के साथ बढ़ रही है। जैसा कि आरबीआई ने बताया कि ग्रोथ रेट तो 9.5 प्रतिशत है, लेकिन फिर भी इकोनॉमी थोड़ी सी कमज़ोर है जिस हिसाब से इसे होना चाहिए था उस उस तरीके से पिछले डेढ़ वर्षों का अगर हम रिकॉर्ड देखें तो हालात अच्छे नहीं बताए जा रहे हैं, उसमें सुधार आने में वक्त लगेगा। आरबीआई ने गुरुवार को जारी इकोनॉमी की पर मासिक रिपोर्ट में कहा है। रिपोर्ट में बताया गया है कि चालू वित्त वर्ष में 9.5 फीसदी की ग्रोथ रेट हासिल करने के संकेतों के बावजूद देश की इकोनॉमी में कई तरह की कमजोरियां हैं जो बनी रहेंगी। खास तौर पर मांग की स्थिति में बेहतरी के लिए अभी और इंतजार करना पड़ सकता है। इसमें आगे ये बताया गया है कि मई जून 2021 में महंगाई की दर के निर्धारित स्तर से ऊपर रहने को रिजर्व बैंक ने इस रिपोर्ट में खास तवज्जो नहीं दी है। बैंकों ने वर्ष के अंत तक इसमें छह फीसदी से नीचे आने की बात कही है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि महंगाई दर क्या होता है। देखिए, भारत में महंगाई दर बाजारों में सामान्य तौर पर कुछ समय के लिए वस्तुओं के दामों में उतार चढ़ाव महंगाई को दर्शाती है। जब किसी देश में वस्तुओं या सेवाओं की कीमतें सामान्य से अधिक हो जाती हैं तो इस स्थिति को इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई कहते हैं। वस्तुओं की कीमतें बढ़ जाने की वजह से परचेजिंग पावर प्रति यूनिट कम हो जाती है। जाहिर सी बात है, अगर कोई वस्तु महंगी हो जाएगी तो आप उसका इस्तेमाल कम करेंगे, तो जब इस्तेमाल कम करेंगे तो उसकी जो मांग है वो धीरे धीरे कम होने लगेगी। अब ये महंगाई दर निकालते कैसे हैं? देखिए, देश में सरकार मुख्यतः थोक मूल्य सूचकांक और खुदरा मूल्य सूचकांक के रूप में हर माह मुद्रास्फीति के आंकड़े जारी करती है, जिससे पता चलता है कि उस महीने में महंगाई बढ़ी है या घटी है। थोक मूल्य सूचकांक यानी कि होलसेल प्राइस इंडेक्स का आकलन चुनिंदा छह सौ सत्तानवे, कल भी आपको बताया गया था, छह सौ सत्तानवे वस्तुओं की थोक कीमतों में उतार चढ़ाव के आधार पर किया जाता है। अब नेक्स्ट न्यूज़ है, सरकार ने एलआईसी के लिए सलाहकारों से मांगे हैं आवेदन। देखिए, सितंबर माह में उम्मीद, अगस्त या सितंबर माह में उम्मीद जताई जा रही है कि एलआईसी का आईपीओ आ सकता है, इनिशियल पब्लिक ऑफर। जब कोई कंपनी पहली बार जनता के लिए अपने शेयरों की बिक्री करता है, हिस्सेदारी की बिक्री करता है, हिस्सेदारी ओपन करता है खरीदने के लिए, उसे बोला जाता है इनिशियल पब्लिक ऑफर यानी कि आईपीओ। तो इस आईपीओ के माध्यम से कोई भी एलआईसी में हिस्सेदारी खरीद सकता है, तो इसी को ही आईपीओ बोला जाता है। तो आईपीओ के तहत जो सरकार है वो काफ़ी कुछ उम्मीद जता रही है कि अच्छा खासा उन्हें पैसा मिलेगा। लगभग एक दशमलव सात पाँच लाख करोड़ जुटाने का इसमें लक्ष्य रखा गया है और इस प्रक्रिया को प्रारंभ कर दिया गया है। कई लोगों से इसमें सलाह भी लिया गया है। सरकार ने आवेदन आमंत्रित की है, बोलियां आमंत्रित की है। निवेश एवं लोक संपत्ति प्रबंधन विभाग ने निविदाएं आमंत्रित करते हुए इसके लिए भारतीय बाजार में अब तक का सबसे बड़ा आईपीओ साबित होने की उम्मीद भी जताई है। हालांकि एलआईसी भारत सरकार का ही उपक्रम है। जिस तरीके से भारत सरकार अपनी टॉप जो क्लास की उनकी कंपनियां हैं उसमें हिस्सेदारी बेच रही है, ये भी एक विषय है कि ऐसा क्यों कर रही है भारत सरकार। हालांकि एलआईसी लॉस में नहीं है, एलआईसी जितना जितने बैंक लॉस में है उतना एलआईसी लॉस में नहीं है, फिर भी इस पर हिस्सेदारी बेची जा रही है। तो एलआईसी के बारे में जान लीजिए। एलआईसी की जो स्थापना है वो 1 सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को 1956 को की गई थी और इसके जो अध्यक्ष हैं एम आर कुमार हैं। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारा एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में जो पहला आर्टिकल लिखा गया है, केंद्रीय विश्वविद्यालयों की एकल प्रवेश परीक्षा, और यह आर्टिकल लिखा है दिल्ली विश्वविद्यालय में प्रोफेसर निरंजन कुमार द्वारा। देखिए, आर्टिकल में बेसिकली ये बताया गया है कि किस तरीके से अब केंद्रीय विश्वविद्यालयों में एकल परीक्षा की आवश्यकता है। होता क्या है कि विद्यार्थी हर विश्वविद्यालय के लिए अलग-अलग प्रवेश परीक्षा देता है, तो उससे समय की बर्बादी होती है और जो स्टूडेंट होता है वो भी सिर्फ एग्ज़ाम के ही पचड़े में पड़ा रहता है।
अब इन सबसे बाहर निकलने की ज़रूरत है। कई बार इस पर सुझाव भी मांगा गया था और इसमें आप कह सकते हैं कि जो मनमोहन सिंह की गवर्नमेंट थी तो उस पर उनके वैज्ञानिक सलाहकार जो थे सी एन आर राव, उन्होंने भी एक रिपोर्ट सौंपी थी और उस रिपोर्ट का नाम था अनिवार्य कदम एक सूची। इस नाम की एक रिपोर्ट थी जिसमें उच्च शिक्षा के सभी पाठ्यक्रमों में अमेरिकी मॉडल को अमेरिकी मॉडल को अपनाने के लिए बोला गया था और उसमें ये बोला गया था कि सारे केंद्रीय विश्वविद्यालयों के लिए एक ही परीक्षा हो, एक ही परीक्षा हो यानी कि C U C E T. C U C E T मतलब central university common entrance test. तो उसी को लेकर ये आर्टिकल लिखा गया है। देखिए, एक अरसे से केंद्रीय विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रमों में प्रवेश का मुद्दा चर्चा में है और ये समझा जा रहा था कि एकेडमिक जो ईयर है, वर्ष है 2021-22 में देश के सभी उनचास केंद्रीय विश्वविद्यालयों में प्रवेश के लिए एक कॉमन एडमिशन टेस्ट यानी कि central university common entrance test कराया जाएगा, पर कोरोना संकट की वजह से वो भी अधर में रह गया और स्थिति अभी भी अस्पष्ट है। वैसे विश्वविद्यालयों के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट की शुरुआत वर्ष 2010 में हो गई थी। पिछले वर्ष भी 14 केंद्रीय विद्यालयों और 4 राज्य विद्यालयों में प्रवेश के इस तरीके से मतलब प्रवेश प्रक्रिया इसी तरीके से हुई थी। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू होने के बाद यानी कि 2020 में भी सभी उच्च शिक्षण संस्थानों में प्रवेश के लिए एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट कराने की अनुशंसा इसमें की गई है। सी you C E T जो है वो पिछली अवधारणा से काफ़ी अलग है, क्योंकि अलग-अलग परीक्षाओं के जंजाल से मुक्ति दिलाने का ये एकमात्र रास्ता है। पहले देखिए क्या होता था, इसमें एग्जाम्पल दिया गया है कि पहले मेडिकल के लिए या फिर इंजीनियरिंग के लिए आपको पता होगा या आप सर्च करिएगा कि कितने एग्ज़ाम होते थे। हर बोर्ड के, हर मेडिकल कॉलेज के, हर राज्य के मेडिकल कॉलेज के कई एग्ज़ाम ऐसे होते थे जिसमें स्टूडेंट जो है वो हर महीने या हर 45 दिन पर एग्ज़ाम ही देता रहता था। तो उस पर सरकार ने संज्ञान लेते हुए एक बोर्ड बनाया और अब आपने देखा होगा कि मेडिकल के लिए या फिर इंजीनियरिंग के लिए सिर्फ और सिर्फ एक परीक्षा कराई जाती है। कई बार तो विभिन्न संस्थाएं भी परीक्षा की तिथियों में टकराव आ जाता था। होता क्या था कि कभी पता चला उत्तर प्रदेश और बिहार की एग्ज़ाम डेट एक ही हो गई तो स्टूडेंट के सामने अब स्थिति दूसरी हो जाती थी, उसके पास एक ही विकल्प चुनना होता था। तो इन सबसे मुक्ति दिलाने के लिए ही एक बोर्ड बनाया गया था और उस बोर्ड ने ये रिजल्ट दिया था, सुझाव दिया था कि एक ही परीक्षा करे, कराई जाए और उसे अमल भी किया गया।
भारत सरकार ने पहले मेडिकल और इंजीनियरिंग सहित 22 राष्ट्रीय विश्वविद्यालयों में भी विधि पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट शुरू कर दिया। फिर बीए, बीएससी और बीकॉम आदि स्नातक या विभिन्न स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए छात्रों को इतने सारे विश्वविद्यालयों की परीक्षाओं के जंजाल से कैसे मुक्ति मिले, इसके लिए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने एक समिति का गठन किया। उसने जेएनयू और दिल्ली विश्वविद्यालय समेत सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए एकल प्रवेश परीक्षा की अनुशंसा की है। सीयूसीईटी का मुख्य विरोध वैचारिक कारणों से है। चूंकि मोदी सरकार छात्र हित में सीयूसीईटी को विस्तार देना चाहती है तो मोदी विरोधी की मानसिकता सीयूसीईटी के विरोध में परिणत हो रही है। हालांकि जो मैंने एग्जाम्पल आपको दिया कि मनमोहन सरकार के जो वैज्ञानिक सलाहकार थे सी एन आर राव ने भी ये दिया था कि उच्च शिक्षण संस्थानों में अमेरिका का मॉडल अपनाया जाना चाहिए और उन्होंने जो रिपोर्ट प्रस्तुत की थी अनिवार्य कदम एक सूची, उसमें यही बताया गया था। उच्च शिक्षा के पाठ्यक्रम में एकल प्रवेश परीक्षा अत्यावश्यक है। इससे छात्रों को अनेक परीक्षाओं से मुक्ति मिलेगी, विश्वविद्यालय में प्रवेश का विकल्प मिल सकेगा, सामाजिक आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थियों को इसका लाभ मिलेगा। इसी तरह देश के दूर दराज इलाकों जैसे पूर्वोत्तर या सुदूर दक्षिण के छात्र कई परेशानियों से बच जाएंगे। एकल प्रवेश परीक्षा लड़कियों के मामलों में तो और भी उपयोगी साबित होगी। बारहवीं के अंकों के बजाय एकल प्रवेश परीक्षा के आधार पर प्रवेश इसलिए भी उचित है क्योंकि देश में सीबीएसई बोर्ड के अतिरिक्त आईसीएसई बोर्ड और विभिन्न राज्यों के अपने अपने बोर्ड हैं। सभी बोर्ड के अंक देने की प्रणाली अलग अलग है। कल की वीडियो में भी आपको बताया जा बताया गया था कि जो सीबीएसई बोर्ड है वो मार्किंग में कितना उदार है, यानी कि एक जो नॉर्मल बोर्ड होता है, राज्यों का बोर्ड होता है, उसका जो टॉप छात्र होता है उसके 90 परसेंट अंक आते हैं और जो सीबीएसई बोर्ड का जो टॉप छात्र होता है उसके 99 परसेंट आते हैं। तो ये एक विषय है कि जाहिर सी बात है, अगर हम सिर्फ ट्वेल्थ के मार्किंग को की बात करें तो सीबीएसई बोर्ड वाले एडमिशन ले जाते हैं डीयू का या फिर और टॉप यूनिवर्सिटी का। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए भी अब ये मांग उठी है कि एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट कराया जाए जिसमें सभी, चाहे वो 90 प्रतिशत वाला हो या निन्यानवे प्रतिशत वाला हो, अपनी क्षमता को वहाँ पर साबित करे और एडमिशन ले। इसमें यह न केवल उन छात्रों के लिए अन्याय है बल्कि इससे समाज राष्ट्र की भी हानि होती है जिनके 90 प्रतिशत अंक आते हैं। यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14 और 15 में उल्लिखित समानता के अधिकारों का भी हनन है। तो सबसे पहले आप ये जानिए कि जो अनुच्छेद चौदह है, वो है क्या? चौदह और पंद्रह। देखिए, भारत के संविधान में कहा गया है कि राज्य, भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को कानून के समक्ष समता से या कानून के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। भारतीय संविधान के आर्टिकल चौदह के हिसाब से इसका मतलब ये है कि सरकार भारत के किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं करेगी। किसी भी व्यक्ति को राष्ट्रपति होने से धर्म, जाति, लिंग, मूल, वंश के आधार पर नहीं रोका जा सकता। इस बात की गारंटी भारत के संविधान के अनुच्छेद चौदह में दी गई है। अब चौदह और पंद्रह में क्या है? जबकि भारतीय संविधान के भाग तीन में मौजूदा, मौजूद समता के अधिकार में आर्टिकल चौदह के साथ ही अनुच्छेद पंद्रह जुड़ा है। इसमें कहा गया है कि राज्य किसी नागरिक के खिलाफ सिर्फ जाति, लिंग, धर्म, जन्मस्थान, मूल, वंश या इनमें से किसी के आधार पर भी किसी नागरिक के साथ कोई भेदभाव नहीं कर सकता है। आगे आर्टिकल में बताया गया है कि अलग-अलग परीक्षा की जगह सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों के लिए एकल परीक्षा होने से संसाधनों की बचत होगी। हर विश्वविद्यालय इतना साधन संपन्न और सक्षम नहीं है कि वह पूरे देश में पर्याप्त केंद्रों पर परीक्षा ले सके। कई विश्वविद्यालयों के परीक्षा केंद्र एक दर्जन शहरों तक का आंकड़ा भी नहीं पार कर पाते हैं। इनमें छात्रों के साथ साथ विश्वविद्यालयों को भी बहुत हानि होती है। वह पूरे देश में सर्वश्रेष्ठ छात्रों को आकर्षित नहीं कर पाते हैं। जेएनयू ही एक ऐसा संस्था है जो लगभग डेढ़ सौ सेंटर बनाता है। कोरोना काल में अगर जेई और नीट की परीक्षा हो सकती है तो सी you C E T की क्यों नहीं हो सकती है? सी you C E T जो परीक्षा है उसको भी अब कराने की मांग बढ़ रही है। नए शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से अपील है कि शिक्षा संबंधी किसी भी नीतिगत निर्णय में तीन बिंदुओं को ध्यान में रखा जाए: राष्ट्र समाज हित, व्यक्ति अर्थात छात्र हित और ज्ञान का हित। सी you C E T राष्ट्र, छात्र और ज्ञान तीनों के ही हित में है। नेक्स्ट आर्टिकल है सबके हित में समान नागरिक संहिता, और ये आर्टिकल लिखा है विधि मामलों के जानकार एवं उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के सदस्य प्रोफेसर हरवंश दीक्षित द्वारा। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि समान नागरिक संहिता क्या है। देखिए, समान नागरिक संहिता यानी कि यूसीसी, यूनिफॉर्म सिविल कोड, इसका मतलब है देश के हर नागरिक के लिए एक समान कानून का होना, चाहे वह किसी भी धर्म या जाति से ताल्लुक क्यों न रखता हो। फिलहाल देश में अलग-अलग धर्मों के लिए अलग-अलग पर्सनल लॉ हैं। यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होने से हर धर्म के लिए एक जैसा कानून आ जाएगा और इसको लागू किया था गोवा ने 1961 में।
तो आर्टिकल में देखते हैं कि अदालत ने एक बार फिर से सरकार के सामने नागरिक संहिता यानी कि यूसीसी लागू करने का आग्रह किया है। दिल्ली उच्च न्यायालय ने इसमें मौजूदा वक्त की जरूरत बताया है ताकि हमारा समाज और अधिक समरस हो सके। इसमें आगे ये बताया गया है कि संविधान निर्माताओं ने महसूस किया था कि विवाह और भरण पोषण से जुड़े मामलों का संबंध किसी उपासना पद्धति से नहीं बल्कि इसका संबंध इंसानियत से है। निसंतान व्यक्ति यदि किसी बच्चे को गोद लेकर अपनी वंश परंपरा को आगे बढ़ाना चाहता है तो उसे सुरक्षा बोध का एहसास होता है, तो आखिर इसमें उसकी उपासना पद्धति को अवमानना कैसे हो सकती है? यदि किसी कानून से किसी महिला को सामाजिक सुरक्षा मिलती है या पति से अलग होने पर उसे दर बदर भटकने के बजाय गुजारे भत्ते की व्यवस्था की जाती है तो इसमें महज मजहब कहाँ से आड़े आता है? महिला पुरुष के वैवाहिक संबंधों में यदि समानता सुनिश्चित की जाती है तो इससे किसी भी सभ्य समाज को शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए। देखिए, इससे पहले जब यूसीसी का एक आर्टिकल आया था तो उसमें एक एग्जाम्पल दिया गया था कि एक हिंदू महिला ने मुस्लिम पुरुष से विवाह किया, उसके बाद विवाह जो है वो हिंदू रीति रिवाज से हुआ, उसके बाद पुरुष ने कुछ वर्षों के बाद उस महिला को तलाक दे दिया और तलाक दिया उसने अपने धर्म के अनुसार, यानी कि ट्रिपल तलाक बोलकर उसे तलाक दिया। फिर महिला ने उसको कोर्ट में याचिका दायर की और बोला कि मैं हिंदू हूँ और हिंदू तौर तरीके से हमारा विवाह हुआ था, तो मुझे सिर्फ तलाक तीन शब्द बोलकर मुझे तलाक नहीं दिया जा सकता है, मुझे गुजारा भत्ता दिया जाना चाहिए। फिर पुरुष ने भी इस पर अलग से केस किया और उसने एग्जाम्पल दिया कि हमारे पर्सनल लॉ बोर्ड में ट्रिपल तलाक का ही प्रावधान है और मैं हिंदू नियमों को नहीं मान सकता। तो इस पर भी कोर्ट ने संज्ञान लिया और ये अब जताया जा रहा है, ये उम्मीद जताई जा रही है, ये अब कोशिश की जा रही है कि एक कानून होगा तो इस तरीके के मामले नहीं आएंगे। एक कानून मतलब हिंदू मुस्लिम सबके लिए एक कानून होगा। आगे बताया जा रहा है कि आज़ादी के बाद हिंदू विधि में व्यापक परिवर्तन किए गए। पहले पुरुष एक से अधिक शादी कर सकता था, लेकिन हिंदू विवाह अधिनियम के द्वारा उस पर प्रतिबंध लगा दिया गया। पति पत्नी को विवाह विच्छेद करके सम्मानपूर्वक एक दूसरे से अलग रहने का अधिकार दिया गया। महिलाओं की आर्थिक सुरक्षा के मद्देनजर उसे भरण पोषण का अधिकार दिया गया। पिता की संपत्ति में बेटियों को भी अधिकार दिया गया, इसकी परंपरा शुरू की गई। संतान को गोद लेने के मामले में पति को पति के एकाधिकार को तोड़ते हुए महिलाओं की भागीदारी सुनिश्चित की गई। आधुनिक सोच का लाभ केवल हिंदुओं तक ही सीमित ना रहे और वह दूसरे मतावलंबियों को भी हासिल हो, इसके लिए अदालतें लगातार कोशिश कर रही हैं। मोहम्मद अहमद खान बनाम शाह बानो उन्नीस का मामला सुप्रीम कोर्ट ने इस पर चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि यह अत्यंत खेद वाला विषय है कि संविधान के अनुच्छेद 44 में तय की गई राज्य की जिम्मेदारियां अब निर्जीव शब्द समूहों का संग्रह बनकर रह गई है। शाहबानो प्रकरण के बाद सरला मुदगल उन्नीस और लिली थॉमस 2000 जैसे कई प्रकरणों सर्वोच्च न्यायालय में ने समान नागरिक कानून के नहीं होने से दोषों को उजागर करते हुए इसका तुरंत क्रियान्वयन करने का निर्देश दिया है। नेक्स्ट आर्टिकल है सुप्रीम कोर्ट का सही सवाल। देखिए ये राष्ट्र दो जो मेन हेडिंग थी उसी से रिलेटेड आर्टिकल है, इसे डिस्कस नहीं करेंगे। अब नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि श्रृंगला ने कहा भारत को सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य होने का पूरा अधिकार। तो सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि सुरक्षा परिषद क्या है और कौन इसके स्थायी सदस्य हैं। देखिए सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र का सबसे शक्तिशाली निकाय है जिसकी प्राथमिक जिम्मेदारी अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा कायम रखना है। इसकी शक्तियों में शांति अभियानों का योगदान, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों को लागू करना तथा सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों के माध्यम से सैन्य कार्रवाई करना शामिल है। अगर हम इसके स्थायी सदस्यों की बात करें तो इसमें पांच देश इस संगठन के स्थायी सदस्य हैं, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस, चीन। फिर से सुन लीजिए, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस, चीन इसके स्थायी सदस्य हैं। इसके अलावा 10 देश यूएनएससी में अस्थायी सदस्य हैं। तो विदेश सचिव हर्ष श्रृंगला, हर्षवर्धन श्रृंगला ने कहा है कि भारत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अपने दो वर्षों का अधिकतम लाभ उठाएगा और पुष्टि करेगा कि उसने 15 देशों की संस्था में अपनी स्थायी सदस्यता का अधिकार स्थापित कर लिया है। उन्होंने कहा कि भारत सुरक्षा परिषद में समुद्री सुरक्षा, आतंकवाद रोधी कदमों और सुरक्षा निगरानी पर ध्यान केंद्रित करने के साथ ही परिषद की अध्यक्षता की तैयारी कर रहा है। तो ये आज का यानी कि 16 जुलाई 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।